नमस्ते आंटी जी। तो मुझे ये बात बोलनी है कि ना मैंने आज तक अपनी किसी वीडियो में आपके बारे में आंटी जी, रौनक भैया के, रोशन भैया के, भाभी के बारे में कभी कुछ गलत नहीं बोला और ना कभी बोलूँगी, क्योंकि आप लोगों ने कभी मेरे साथ कुछ गलत नहीं किया। जैसे कि आपने बोला कि आप लोग मुझे अपनी फैमिली समझते थे, मैं आपके लिए आपकी फैमिली थी, वैसे ही आप लोग भी मेरे लिए मेरी फैमिली ही थे। आंटी जी और भैया ने मेरी वीडियो पे, रिएक्शन वीडियो पे कुछ बोला है, उसका मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगा, क्योंकि मैं समझ सकती हूँ आपको किस तरह क्या फ़ील हो रहा है, क्योंकि मेरे फैमिली में भी लोगों ने वही फ़ील किया है, पर वो नहीं ऐसे कैमरा वाले की आके कुछ बोले। तो मुझे उस वीडियो में कुछ क्लियर करना है जो कि मुझे लगा कि ज़रूरी है क्लियर होना। सबसे पहले रौनक भैया ने बोला कि सेरेमनी वाले वीडियो पे मैंने डाला था worst day in my life, बाद में चेंज किया। उसके लिए मैं माफ़ी मांगती हूँ, क्योंकि मैंने थोड़ी अलग तरह से उसको देखा। अभी भी मैं माफ़ी मांगती हूँ। भैया ने ये बोल दिया कि मैंने गलत किया। हाँ, मैंने गलत किया, मैं भी मान रही हूँ मैंने गलत किया, पर मेरे सोचने का नज़रिया अलग था। मैंने वो सब कुछ इंटेंशनली नहीं किया। और आपने ये नहीं बताया कि मेरे को जैसे ही पता चला कि इस चीज़ का बुरा लगा, मैंने तुरंत आंटी को कॉल किया और आंटी जी से माफ़ी मांगी। आंटी जी थोड़े गुस्से में थी उस टाइम पे, पर मैंने आंटी जी से माफ़ी मांगी। आपने ये चीज़ भी बतानी चाहिए थी वीडियो में कि मैंने माफ़ी मांगी आंटी जी से। और मेरे लिए वो थोड़ा अलग तरह से था। मैं एक ब्राह्मण परिवार से हूँ, मैं पंडित हूँ, तो हिंदू लोगों के लिए जैसे कि बीफ बहुत बड़ी बात होती है, वैसे एक ब्राह्मण परिवार के लिए मीट मुंह में जाना बहुत बड़ी बात होती है। और मैं स्टार्टिंग से नहीं खाती हूँ, मेरे घर वाले नहीं खाते, हमारे लिए मीट का टुकड़ा मुंह में जाना, एक पंडित के लिए मीट का टुकड़ा मुंह में जाना बड़ी बात है। कोई बात नहीं, वो अलग चीज़ है, वो मेरे अलग थे, तो उसके लिए मैं माफ़ी दोबारा से मांग लूँगी, हमेशा मांगती रहूँगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे। पर इतना भी बता सकते थे कि मैंने आंटी जी से भी माफ़ी मांगी थी उसके लिए। देखिए, आंटी जी ने बोला कि उन्हें बुरा लगा कि घर के झगड़े घर तक रहने चाहिए। मैं बिल्कुल सहमत हूँ इस बात से कि घर के झगड़े घर तक रहने चाहिए, घर की दहलीज के बाहर कभी नहीं जाने चाहिए। और आंटी जी ने बोला मैं उनकी बेटी हूँ, मेरे लिए भी वो मेरी माँ की तरह ही है। पर आंटी जी क्या सारी गलती मेरी है? मैं मान रही हूँ मैंने गलत किया, मुझे नहीं करना चाहिए था, पर क्या सारी गलती मेरी है? क्या शुरुआत मैंने की? आपने मुझे आंटी जी बेटी बोला है वीडियो में, तो क्या आप अपनी दूसरी बेटी से पूछोगे कि बेटा तूने शुरुआत की या उसने शुरुआत की? अगर आपकी दूसरी बेटी बोलेगी उसने शुरुआत की, तो फिर आपको मेरे लिए उसको बोलना चाहिए होगा या नहीं होगा? अब मैं आपको कुछ बताना चाहती हूँ आंटी जी, क्योंकि आपको ऐसा लगा कि शायद मैंने शुरुआत की और मैं नहीं चाहती कि आपके दिल में मेरे लिए कुछ भी गलत हो। 26 मार्च 2023 मेरी और रोश की लास्ट वीडियो मेरे चैनल पे पोस्ट हुई थी और ये वीडियो थी एक डेटिंग ऐप के ऊपर। और इस वीडियो में ना मैंने उसके बारे में कुछ गलत बोला, ना उसने मेरे बारे में कुछ भी गलत बोला। ये हमारी आखिरी वीडियो आई थी जिसमें एक दूसरे के बारे में हमने कुछ गलत नहीं बोला। उसके बाद मेरा कुछ काम था रोश के पास, क्योंकि मेरा फ़ोन ख़राब हो गया था, तो मेरा कुछ डाटा उसके पास मैंने रखा था। मैंने उसको बहुत कॉल्स किए, मैंने एक दिन उसको मैसेज भी किया क्योंकि थोड़ी ज़रूरत थी मुझे, मेरा थोड़ा लाइक स्पॉन्सरशिप वाला काम भी था उसके अंदर। वो थाईलैंड चली गई थी बीच में, तो फिर मैंने उसे कॉल नहीं किए। फिर वो थाईलैंड से आ गई, मुझे स्नैप से पता चला वो थाईलैंड से आ गई, तो उसने फिर भी मुझे कोई कॉल बैक नहीं किया। फिर उसके बाद मैंने अप्रैल में 9 अप्रैल 2023 को मैंने उसको मैसेज किया, नॉर्मल मैसेज कि तू घर पे है। उसने सीन किया हुआ है मैसेज, पर मुझे कोई Reply नहीं दिया हुआ है। और फिर मैंने कॉल्स भी किए, उनका मेरा रिकॉर्ड निकलवा लूँगी अगर किसी को चाहिए तो। तो मुझे कोई जवाब नहीं आया। फिर मैं समझ गई कि शायद उसको मुझसे बात नहीं करनी। फिर मैंने अपना वो काम दोबारा से रीशूट कर लिया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था मेरे लिए। मुझे कुछ नहीं पता हमारी लड़ाई हुई है, क्योंकि लड़ाई हुई नहीं थी। फिर उसके बाद ना स्नैप से चीज़ें शुरू हुई हैं। मेरे मतलब बोला गया कि कॉपी करती है, जेलस है, लोग मुझे कॉपी करते हैं और मेरे पास इस चीज़ का इफेक्ट बहुत पड़ा हुआ है। मेरा पूरा कमेंट सेक्शन इस चीज़ से भर गया। पहले कोई कुछ नहीं बोल रहा था, फिर सब मुझे बोलने लग गए रोही की कॉपी, रोही की कॉपी। मुझे समझ में नहीं आ रहा था पहले ये चीज़ कहाँ से शुरू हुई। फिर मैंने देखा एक दिन स्नैप, फिर मुझे समझ में आया अच्छा ऐसा भी कुछ चल रहा है। मुझे पता भी नहीं था पर चल रहा था बहुत कुछ पीछे से और मुझे अभी तक कोई नॉलेज नहीं थी क्या चल रहा है। अब चलते हैं हम 8 मई 2023 को, जहाँ पे वीडियो आई थी why I don't have girlfriends. इस वीडियो में बहुत ही समझदारी के साथ, जैसे कि आपने बोला आपकी बेटी बहुत समझदार है आंटी जी, सच में वो बहुत ज़्यादा समझदार है। उसने मुझसे बिना पूछे, मुझसे बिना बात करे, बिना अपने अंदर का, उसके अंदर जो भी था, जो भी उसे मुझसे बुरा लगा बताए, वीडियो बना दी। मेरा नाम नहीं लिया उसमें, वो बहुत समझदार है, नाम नहीं लेगी वो किसी का, हमेशा का है। पर वीडियो बनाई गई और उस वीडियो के बाद मुझे पता भी नहीं मेरे ऊपर वीडियो आई है, मुझे तो ये कमेंट्स आने लगे, इसके बाद पता चला मेरे ऊपर वीडियो आई है। मैंने वीडियो देखी, फिर उसके बाद मुझे बोला गया मैं रंडी हूँ, उसको कॉपी करती हूँ, मैं उससे जेलस हूँ, मैं उसके लड़के घुमाती हूँ, मैं उसके सारे मेल दोस्तों के साथ गुलछर्रे उड़ाई हूँ। सब कमेंट आए हैं मुझे और मेरे परिवार वाले भी देखते हैं मेरी वीडियो, आपको बता दूँ तो उनको नहीं बुरा लगा होगा कि उनकी बेटी के बारे में ये सब बोला जा रहा है। अब ध्यान से सुना, वीडियो देखने के बाद मैंने कॉल किया क्योंकि मुझे कॉल करना था कि तूने ये वीडियो क्यों बनाई, मुझसे बात कर लेती यार, मतलब कोई भी दिक्कत थी मुझसे पूछ लेती एक बार, मुझसे बात नहीं करनी थी, मैं बात करके सॉल्व कर लेते। ये रहा कॉल रिकॉर्ड, इसका मैंने स्क्रीनशॉट रखा था अपने पास क्योंकि मुझे पता था फ्यूचर में कुछ हो सकता है। कॉल का कोई जवाब नहीं आया। जवाब दे सकते थे, घर के झगड़े बाहर नहीं आते अगर ये झगड़े मतलब फ़ोन पे या मिल के सुलझाए जाते, कोई दिक्कत नहीं है। जब मेरे पास इतने सारे गंदे गंदे कमेंट आने लगे मेरे ऊपर, मैं उस टाइम पे बीमार थी, मैंने किसी को नहीं बताया मैं बीमार हूँ, वो तो सबकी ज़िंदगी में चलता रहता है। फिर मुझे वीडियो बनानी पड़ी क्योंकि मैं कब तक कितने कमेंट का झेलूं। उसके बाद मैंने दो वीडियो डाली, मैं तो साफ बोल रही हूँ, मैंने दो वीडियो डाली। उसके बाद मुझे मैसेज आया, मुझे उससे पहले कॉल्स का कोई जवाब नहीं, मेरे नॉर्मल मैसेज का कोई जवाब नहीं, मेरे काम से रिलेटेड जो मैंने मैसेज किया उसका कोई जवाब नहीं। पर वीडियो डालने के बाद मैसेज किया, क्यों किया? क्योंकि उन्हें लगा कि यार ये तो जवाब दे रही है, मतलब मुझे भी लोग बोल रहे हैं अब तो, इसने तो जवाब दे दिया, आज तक मैंने इतने लोगों के ऊपर वीडियो बनाई, उन्होंने तो आज तक जवाब नहीं दिया। तो बंदी ने मुझे मैसेज किया तब, उससे पहले देखो मैंने जिस दिन वीडियो देखी उसके बाद कॉल किया, कोई जवाब नहीं दिया। और वो है ये Reply, और इसमें उन्होंने चीजें बोली हुई है मुझे, उन्होंने बोल दिया इनडायरेक्टली, उन्होंने मेरे बारे में नहीं बोला। पर अगर आप वीडियो देखोगे, आप भी अच्छे से जानते हो, मैं भी अच्छे से जानती हूँ मेरे बारे में बोला गया है या नहीं बोला गया। उसकी जिंदगी के बारे में मुझे भी अच्छे से पता है, उसकी जिंदगी में कितने लोग आए हैं और कौन-कौन आया है और किस टाइम पे आया है। मुझसे ज्यादा अच्छे से उसे कोई नहीं जानता, ये वो भी जानती है। उन दोनों की कोई कन्वर्सेशन नहीं हुई, मैं ये इसे कन्वर्सेशन कहना नहीं कहती। मैंने उसको बोलने की कोशिश की कि यार मत कर, ये फ्रेंडशिप थी, ऐसा नहीं था, छोड़ो इन मैसेज को। फिर उसके बाद उसने मुझे एक मैसेज किया मेरे मैसेज के Reply में, don't ever use my name in your video and snap. जो मैंने उसे मैसेज किया वो मैं अभी नहीं दिखाऊंगी, इनके आगे अगर कुछ बड़ा हुआ तब बताना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो उस पर्टिकुलर दिन के बाद जिंदगी में मैंने अपनी एक वीडियो में उसका ना नाम लिया, ना एक बार भी स्नैपचैट में उसके बारे में कुछ बोला, कभी भी नहीं, इनडायरेक्टली डायरेक्टली कभी भी नहीं। उसने तो बोला है मुझे, मुझे बहुत चीजें आई हैं, इनडायरेक्टली तो वो बोल ही रही थी और उसने बोला है कॉन्स्टेंटली, मैंने इग्नोर किया, मैंने कहा चल जाने दे, चल जाने दे, कोई फर्क नहीं पड़ता, चल जाने दे। जो मैंने अपनी उस वीडियो में वीडियोस डाली है ना, वो सारी चीजें आप भी जानते हो, मैं भी जानती हूँ, मेरे बारे में बोली गई है। तो क्या आप अपनी बेटी से वीडियो में सामने बैठ के पूछोगे ये सब चीजें? अब बात करते हैं हम 5 सितंबर 2023 की, जहां पे एक वीडियो आई है why I ended up my relationship. मेरे लिए नहीं है ये वीडियो, पर 10:36 पे मेरे बारे में बोला गया है कि कुछ लोग हैं जो सोशल मीडिया पे हैं, कुछ ऐसे करके बात घुमा के, जैसे कि आपने बोला आपकी बेटी बहुत समझदार है, सच में बहुत समझदार है, उसको पता है कि कैसे बात घुमानी है और लोगों से सिंपैथी पानी है और दूसरे लोगों के, दूसरों के ऊपर बेसिकली अपना जो भी बिल है वो दूसरों के ऊपर फोड़ना है, तो इसके लिए उसे पता है किस तरह से कैसे बोलते हैं। बहुत समझदार है वो, मैं भी मानती हूँ। मैं नहीं मानती थी, मुझे लगता था वो बहुत शरीफ है, बहुत अच्छी है, पर नहीं, अब मुझे समझ में आया वो इतनी तेज है, इतनी तेज है कि आपका काट के चली जाएगी, आपको पता नहीं चलेगा। तो आंटी जी, जैसे आपने बोला मैं आपकी बेटी हूँ, आपको भी पता है मेरा बटलर के साथ कोई कनेक्शन नहीं है। मैं कभी उसके ऊपर कुछ नहीं, मैंने ऐसा कुछ किया ना, कभी कोई गलत इंटेंशन थे मेरे बटलर को लेके। पर मुझे हर बार बोला जाता है कि बटलर मेरी मार रहा है, मैं बटलर के साथ हूँ। रोश को बटलर ने, मतलब बटलर ने बेसिकली मेरे साथ है, बटलर ने उसे छोड़ दिया, फलाना ढिकाना। आप उस पे भी तो आके ये वीडियो बना सकते थे ना कि भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, इस लड़की के साथ नहीं है वो इंसान। आप भी अच्छे से जानते हो और वो भी अच्छे से जानती है कि मैंने कुछ भी नहीं किया और मैं जानती भी नहीं हूँ बटलर को।
पर आप लोगों ने वहां तो आए नहीं, वहां मैं आपकी बेटी नहीं थी। आंटी जी अब आते हैं हम 8 दिसंबर 2023, जिसमें मेरे बारे में फिर बोला गया है कि बिटरे बिटरे बिटरे। अरे मैंने क्या बिटरे किया है मुझे जरा बता दो। इतना अगर मैंने बिटरे किया है ना तो सामने आके जब इतनी वीडियो बनती है तो वो वीडियो पे भी खुलासा कर दो। पर आपने बोला आपकी बेटी बहुत समझदार है, बहुत तेज है, उसे पता है कैसे खेलना है, वो फिर खेल गई। बस वो इतना बोलेगी और चली जाएगी, क्योंकि उसके पास कुछ है ही नहीं। जैसे मेरे पास आपके लिए कुछ बोलने के लिए नहीं है ना, वैसे उसके पास मेरे लिए बोलने के लिए कुछ भी नहीं है, पर मेरे पास है चीजें। अब जो मैंने आपको ये वीडियो दिखाई है ना, इन वीडियो के बीच में मेरे चैनल पे अगर मैंने किसी भी वीडियो में बोला हो ऐसे कि मेरे गर्लफ्रेंड नहीं है, ये नहीं है, मुझे धोखा दिया, तो बताना। जैसे आपने अभी मुझे अपनी बेटी माना था ना, आपने आज दिखा दिया वीडियो में आके कि आपको आपकी बेटी का तो दर्द हुआ, लेकिन आपको अपनी दूसरी बेटी का कोई दर्द नहीं है। अगर आपको दर्द होता ना तो आप अपनी बड़ी बेटी से सामने जाके पूछो कि क्या तूने ये सब वीडियो बनाई, और आपको भी पता है उसने बनाई। ये जो आंटी जी दुनिया है ना, इसमें कुछ नहीं छुपता, सब कुछ दिन समय के साथ रहता है और मैं दिन समय सबके साथ दिखा रही हूँ। अब आप क्या अपनी बेटी को लेके आओगे इस कैमरा के सामने और बोलोगे मुझसे माफी मांगने के लिए कि उसने घर की जो लड़ाइयां हैं वो बाहर भेजी? और आपने बोला कि कर्मा सबका आता है। जी कर्मा सबका आता है और यही कर्मा है जो अब आ रहा है। बहुत जैसे आपके दिल दर्द कर रहा है ना, मेरी फैमिली का 7 महीने से दर्द कर रहा है, पर मेरी फैमिली नहीं है ऐसी कि आके बैठ के सबके सामने रोए कि मेरी बेटी के ऊपर गालियां पड़ रही है, मेरी बेटी को रंडी बोल रहे हैं लोग, मेरी बेटी को लोग बोल रहे हैं कि मर जा, मेरी बेटी को बोल रहे हैं कि उसने किसी और का बॉयफ्रेंड चुरा लिया। जिसमें कि आपकी बेटी ने एक और वीडियो बनाई है, उसको हम बाद में कभी लेंगे कि बॉयफ्रेंड ही नहीं था उसका, फिर भी मुझे बोल रहे हैं कि मेरी मैंने उसका बॉयफ्रेंड चुराया। उस पर कोई नहीं आया बोलने कि नहीं भाई इस लड़की ने कुछ नहीं किया, ये, ये तो ये तो ऐसी है भी नहीं। वहां पे तो नहीं बोला आपने अपनी बेटी के बारे में। मेरी माँ तो हमेशा मुझे, क्या मेरी माँ के लिए अच्छा है कि मेरी माँ के बेटी को बोल रहे हैं कि ये तो लड़के घुमाती है? आपको भी पता है मैं कैसी हूँ। आंटी जी अगर आपको कुछ भी मेरी बात का बुरा लगा हो, मैं अभी माफी मांग रही हूँ, पर अब अगर मेरे बारे में कुछ भी बोला जाएगा मैं जवाब दूंगी। और ये सिर्फ ये तो वो है जो मैं यूट्यूब से उठा रही हूँ, स्नैपचैट पे तो इतना बोला गया है बहुत ज्यादा। ये देखो मैंने तो शुरुआत भी नहीं की थी, ये देखो स्क्रीनशॉट, इसमें ये जो मिटाया गया ना, ये मेरा नाम है, मुझे भी पता है और आपको भी पता है। हर बार बोला जाता है मेरे लिए, मैं तो नहीं बोलती। तुमने मुझे अपनी बेटी समझा तो आप मेरी माँ बन के क्या दिखाऊंगी? अपनी बड़ी बेटी से पूछूंगी, अपनी बड़ी बेटी से माफी मंगवाऊंगी मुझसे? अगर मेरी गलती हुई ना आंटी जी, मैं आपके घर आऊंगी और आपके सामने ये जो चैनल, ये जितना भी है जिससे ये सब कुछ ड्रामा शुरू हुआ है, मैं डिलीट कर दूंगी और सबसे माफी मांगूंगी। लेकिन क्या आपकी बेटी मुझसे माफी मांगेगी जो उसने मेरे साथ किया? धोखा देना मैंने जो किया उसे नहीं, धोखा देना जो उसने किया उसे कहते हैं। वो बोल सकती है कि मेरा उसके जो भी बंदा था वो उसके साथ कोई रिलेशनशिप नहीं है, पर नहीं बोलना चाहती ना, क्योंकि वो बहुत समझदार है, उसको पता है कैसे खेलना है। वो एक झटके में ये सब खत्म कर सकती है, लेकिन नहीं करेगी।
मैं बोलने पे आई ना, मैं बहुत कुछ बोल सकती हूँ, मेरे पास बहुत कुछ है बोलने के लिए। आप लोग सब अभी मेरे बारे में इसलिए बोल रहे हो क्योंकि मेरे पास इतनी बड़ी ऑडियंस नहीं है। आपको याद होगा 2021 में कुछ हुआ था, एक बंदे ने बहुत कुछ बोला था और उन सबका सब चीज सब चीज है मेरे पास, सारी चीज है जो भी मेरे साथ बात हुई थी उस बारे में। आपने कुछ नहीं जवाब दिया था उस बंदे को, मुझसे आपने शेयर किया था कि आपको बुरा लगा उसने क्या क्या बोला आपकी बेटी को, लेकिन आपने कभी पब्लिकली ऐसे नहीं बोला कि मुझे दर्द हुआ मेरी बेटी के बारे में ऐसा बोला उसने। वहां आप में से किसी ने कुछ नहीं बोला और वो बंदा अभी भी आप लोगों के साथ अटैच है, लेकिन उसने जिस लेवल पे कुछ किया था ना, उस लेवल का किसी ने उसके साथ आज तक कुछ नहीं किया। अगर मैं खोलने पे आई ना, मेरे पास वो वीडियो पड़ी है जो उसने मेरे घर बैठ के बनाई थी, वो वीडियो इस लैपटॉप में है और जिस दिन मैंने वो वीडियो पब्लिश कर दिया फिर सोचना क्या होगा। मैं कर सकती हूँ आराम से, पर नहीं करनी मुझे, क्योंकि मैं इतना नहीं गिर सकती जितना गिर सकती वो है। नहीं यूज करना आता मुझे लोगों को। एक आखिरी चीज बोलना चाहूंगी आंटी जी, मैं कभी कुछ नहीं बोलूंगी किसी के भी बारे में, ना आपके, ना आपकी बेटी के, ना आपकी समझदार बेटी के। आज का दिन है 14 दिसंबर। अगर मेरे बारे में स्नैपचैट पे, इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पे, कहीं पे भी किसी ने भी कुछ बोला तब मैं बोलूंगी, लेकिन अगर किसी ने मेरे बारे में कुछ नहीं बोला इनडायरेक्टली भी, मैं कुछ पोस्ट नहीं करूंगी। और इसके बाद अगर मैंने किया तो मैं अपना चैनल डिलीट कर दूंगी। पर अगर आप मुझे बेटी समझते होंगे तो अपनी बेटी से जरूर पूछना और कैमरे पे सामने बिठा के पूछना, जैसे आपका दर्द आपने कैमरे पे बाहर निकाला ना, वैसे ही सबके सामने पूछना कि उसने ऐसा क्यों किया, क्यों वो हमेशा सिर्फ लोगों को यूज कर देती है और फिर बोलती है मैं बहुत समझदार हूँ। बहुत समझदार तो वो है, मैं भी मानती। एक बोलते हैं ना, जब पानी सिर तक आ जाए तो फिर कुछ ना कुछ करना पड़ता है, इसलिए मैंने कुछ किया, वरना मैं कुछ भी नहीं करती। मैं आपकी बेटी की तरह समझदार नहीं हूँ, पर मैं बहुत समझदार हूँ। मुझे, मैं लोगों को यूज नहीं करती हूँ, मैं लोगों से रिश्ता निभाना जानती हूँ। उसके लिए रिश्ते इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरे लिए रिश्ते बहुत इंपॉर्टेंट है। नमस्ते आंटी।